माँ के लिए सब लिखते हैं, मैंने सोचा पापा के लिए कुछ लिखा जाए। वक्त भी है और पापा के जन्मदिन का शुभ दिन भी। माँ के साथ बाप शब्द थोड़ा खलता है मुझे, कोई गाली दे रहा है ऐसा लगता है मुझे। पिता शब्द का बहुत मोल है, क्योंकि पिता खुद में ही अनमोल है। माँ की मेहनत तो सबको नज़र आती है, पर इस मेहनत के पीछे जिसका हाथ है, ना जाने क्यों दुनिया उसको भूल जाती है। लोग कहते हैं बेटी पिता की जान होती है, पर बेटी में भी पिता की जान बसती है। खुद के लिए कभी कुछ ना लिया और मुझे कभी किसी चीज़ के लिए मना ही नहीं किया। मेरी शादी के वक्त पापा आप हल्दी शादी में क्या लेने वाले हो? जब मैंने ये पूछा, वो मुस्कुराए और बोले, कुछ नहीं लेना है, तू ले लेना जो तुझे अपने लिए लेना है। सबके लिए मैं बड़ी हो गई हूँ, एक पापा है जिनके लिए मैं आज भी छोटी सी परी हूँ। शादी के बाद मायके में मानो लाड मेरे कुछ ज़्यादा ही हो रहे हैं। हो भी क्यों ना, मेरे पापा जो मेरे साथ खड़े हैं। आज भी अगर कुछ मांगू तो पापा ले ले ऐसा ही बोलते हैं, ना जाने कभी मुझे मना क्यों नहीं करते हैं। कोई इतना दिलदार कैसे हो सकता है? मतलब कि इस दुनिया में कोई इतना निस्वार्थ कैसे हो सकता है? बस एक बात हमेशा सताती है, हमारे लिए हमसे दूर रहे और जब साथ रहने का वक्त आया तो डोली में बिठा के विदा कर दिया, आँखों में पानी लिए। साथ में बैठ के बातें करना, हंसना, आपका कॉल पे खाना खाया क्या, जम के रहना बहुत याद आता है। पर किसी ने सच कहा है, शादी के बाद बहुत कुछ बदल जाता है। पापा, आपके जन्मदिन पर एक छोटी सी कविता लिखने का प्रयास किया है। कवयित्री तो नहीं हूँ, पर आपके लिए अपना प्यार आदर दिखाने का साहस किया है।